दोस्तों ये तीन ऑप्शन आप लोग भी करके देखिएगा अगर आपका फॉर्म सबमिट नहीं हो रहा है या कोई भी इशू आ रहा है। तो दोस्तों आप में से बहुत लोग जब ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त ये वैकेंसी खत्म हो रही होगी या फिर खत्म हो गई होगी, और उसके दो कारण हो सकते हैं। पहला तो ये कि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, और दूसरा ये कि अगर आप मेरे पुराने व्यूअर हैं तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, या फिर अगर कर रखा है तो आपने बेल में ऑल पे क्लिक नहीं किया है, क्योंकि बेल में ऑल पे क्लिक करने के बाद आपको नोटिफिकेशन आता है, दिखता है कि flyair के साइड से वैकेंसी का अपडेट यानी वीडियो अपलोड किया गया है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल में ऑल पर जरूर क्लिक कर लें। और दोस्तों एक बात और, पैसों के चक्कर में मत पड़े, पैसों के बल पर एयरलाइन में जॉब नहीं मिलती है, ये मेरा 18 सालों का एक्सपीरियंस कहता है। आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों पॉइंट नंबर थ्री, वीडियो को देखने के बाद कोई डाउट परेशानी होगी तो मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना सवाल लिखिएगा, जो भी परेशानी है उसका जवाब मैं आपको दूंगा, या फिर मुझसे कनेक्ट होइएगा मेरे इंस्टाग्राम चैनल, मेरे टेलीग्राम चैनल flyair इंडिया पे, या फिर फेसबुक का जो मेरा पेज है flyair, वहां मुझसे कनेक्ट होइए, कहीं ना कहीं मैं आपके सवाल का जवाब जरूर दे दूंगा। दोस्तों ये जो वैकेंसी का अपडेट है आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूं, लेकिन पांच से छह ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो मुझे लगा कि आपको बताने के लिए, आपको समझाने के लिए एक दूसरा वीडियो यानी उसी वैकेंसी का पार्ट टू बनाना जरूरी है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, अप्लाई करने से बात नहीं बनेगी, आपका रिज्यूम बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब आप अप्लाई करते हैं तो आपके रिज्यूम को डाउनलोड करके देखा जाता है कि आप उस लायक हैं कि नहीं। तो दोस्तों अपनी लायकी यानी अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को और स्ट्रांग बनाने के लिए आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट हो और आपके पास कॉल आए, उसके लिए आप अपने रिज्यूम को बहुत बेहतर बनाएं। तो रिज्यूम कैसे बेहतर बनाएं उसके रिगार्डिंग मैं आगे बात करूंगा, लेकिन अभी आपको मैं बताता हूं वो पांच से छह क्या बेसिक क्वेश्चंस हैं जो कि बार बार मुझसे पूछे जा रहे हैं। दोस्तों सबसे जो पहला क्वेश्चन है वो ये पूछा जा रहा है कि सर एक्सपीरियंस्ड नहीं है लेकिन यहां पे ऑप्शन दिया है। तो दोस्तों जब आप अप्लाई करते हैं तो उस एप्लीकेशन प्रोसेस में दोनों तरह के लोग अप्लाई करेंगे। एक तो वो जिनके पास एक्सपीरियंस है, तो उनके लिए जिनके पास एक्सपीरियंस है उनके लिए एक अलग से कॉलम है, उसी में उन्हीं सारे सब कॉलम्स में आपको कॉलम दिया हुआ है कि हाँ आपके पास एक्सपीरियंस कितना है, कौन सी एयरलाइन में काम किए हैं, कौन सा डिपार्टमेंट, कौन सा वर्टिकल या फिर कौन सा सर्टिफिकेशन। लेकिन दोस्तों आपने देखा होगा एक्सपीरियंस वाले पार्ट के नीचे या फिर ठीक ऊपर आपने देखा होगा, जो अभी आप वीडियो के स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, वहां पर एक्सपीरियंस वाले पार्ट में नॉट एप्लीकेबल फॉर मी दिया हुआ है। आप उस पर क्लिक करेंगे तो एक टिक बन जाएगा, ये आप कर दीजिए। दूसरी बात, आप जिस पर्टिकुलर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर कॉलम के लिए अप्लीकेबल नहीं है, आप वहां पे एनए डाल दीजिए या फिर नील। एनए मतलब नॉट अप्लीकेबल और नील मतलब कि आपके पास ऑब्वियसली नहीं है। अगली जो बात आती है कि कई बार आप अप्लाई करते हैं, सारा सब कुछ सही से कर रहे होते हैं, लेकिन तब भी फॉर्म सबमिट नहीं होता है। एक मेरे जो व्यूअर हैं उन्होंने मुझसे कनेक्ट किया या फिर कॉल किया, इनफैक्ट हमारी बात पहले उनसे होती थी, तो उन्होंने मुझे लखनऊ से कॉल किया और पूछा कि सर मैं बार बार अप्लाई कर रही हूं लेकिन सही से हो नहीं पा रहा है। तब फिर मैंने उनका स्क्रीनशॉट मांगा, वीडियो रिकॉर्ड करके, तब भी बात नहीं समझ पे आई। फिर मैंने कॉल किया कि आखिर दिक्कत क्या आ रही है, क्या लिखा हुआ आ रहा है, तो उन्होंने बताया कि सर ये ये लिखा हुआ आ रहा है। फिर मैंने उनको तीन ऑप्शन दिए, और दोस्तों ये तीन ऑप्शन आप लोग भी करके देखिएगा अगर आपका फॉर्म सबमिट नहीं हो रहा है या कोई भी इशू आ रहा है। सबसे पहले आप अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर सकते हैं। कई बार होता है कि आपको लगता है कि आपका नेटवर्क कनेक्टेड है लेकिन कुछ इशू के चलते वो नहीं हो पाता, सिस्टम को रीस्टार्ट कर सकते हैं। पॉइंट नंबर टू, जो आपका वेब ब्राउजर है, आप जिसमें फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, उसको बंद करके दोबारा से आप अप्लाई कीजिए। और सबसे बड़ी चीज, अगर कुछ भी नहीं हो पा रहा है तो एक ऑप्शन आप जरूर ट्राई कीजिएगा, किसी दूसरे ईमेल आईडी से रजिस्टर कीजिए और दोबारा से फ्रेश तरीके से आप उस पर अप्लाई करने की कोशिश कीजिए। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक चीजें थी जो कि आपको ध्यान देनी है अप्लाई करने से पहले। और दोस्तों एक बात और बताना चाहूंगा, ये Ground Staff की जो वैकेंसी है अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह के लिए और बहुत कुछ है। तो आप पूछेंगे कहां कहां के लिए है, तो दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पर जो देख पा रहे हैं ये वैकेंसी चंडीगढ़, दिल्ली और इसके अलावा भी और जगह के लिए वैकेंसी आ रखी है, जो कि अभी आप वीडियो के स्क्रीन पर देख पा रहे हैं अच्छी तरह से। तो दोस्तों अप्लाई करने से बात नहीं बन जाती है, आपको उसके लिए तैयारी करनी होती है, क्योंकि अगर आपका Resum शॉर्टलिस्ट हो गया और आपके पास कॉल आ गई तो क्या करेंगे। तो दोस्तों उसी के लिए मैंने Ground Staff Series चालू किया है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। दो वीडियो अब तक रिलीज कर चुका हूं और इस वीडियो के बाद मैं तीसरा वीडियो अपलोड कर रहा हूं कि इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। तो दोस्तों ये जो मैंने बना रखा है सीरीज Ground Staff का, इसे जरूर देखें, क्योंकि आप जब इंटरव्यू में बैठेंगे उस वक्त आपसे सवाल पूछा जाएगा। तो एज अ फ्रेशर अगर आप इन सवालों का सही तरीके से जवाब दे देते हैं तो यकीन मानिए, मैंने भी इंटरव्यू कई जगह लिया है और जब कोई भी इस तरह का सवाल का जवाब देता है तो मन में एक बात जरूर आती है, यार इस बंदे के अंदर लगन है, ये एयरलाइन एयरपोर्ट में ज्वाइन करना चाहता है। तो जब आप इन सवालों का जवाब सही से देंगे तो आपके सिलेक्शन की संभावना बढ़ जाएगी। दोस्तों अब आते हैं आखिर Resum कैसे बनाएं। दोस्तों Resum बनाने के लिए बिल्कुल सिंपल तरीका मैंने बता रखा है। ऊपर जो आप आई बटन में वीडियो देख पा रहे हैं उसको जाकर ध्यान से देखें, समझें, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल रखा है, उसी के अकॉर्डिंग अपना Resum बनाएं। तो इतना कुछ होने के बाद अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है, यानी कि आपका Resum शॉर्टलिस्ट हो जाता है, आपके पास इंटरव्यू के लिए कॉल आती है, तो इंटरव्यू की तैयारी के लिए आप लेफ्ट वाले वीडियो को देखें और बाद बाकी जानकारी के राइट वाले वीडियो को जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।